21 दिसंबर को स्री नौध दुर्गा उत्सो समिती के तत्वावधान में दितिये प्लास्टिक बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट जखनावदा प्रिमियर लिग का शुभारम होगा था उक्ता आयजन में प्रथम पुरुसकार 31 सो रुपए दितिये पुरुसकार 21 सो रुपए तरतिये पुरुसकार 1500 रुपए और जतूर्त पुरुसकार 11 सो रुपए विजिताओं को दिये जाने की घुशना की गई थी आयजन में कुल आठ टीमें मिदान में थी जखनावदा को ही दादा किसरे नाथ की नगरी के नाम से जाना जाता है तो वहीं दादा किसरे नाथ के दिवाने टीम और बनना इस्टा टीम का फाइनल मकाबला हुआ जमतादा केसरे नात के दिवाने टीम ने फाइनल मेच में विज़े पराप्त की साथ ही बनना इस्टा की टीम ने दियूती इस्थान पराप्त किया उसके साथ ही लगान टीम ने चरती इस्थान पराप्त किया इनके साथ ही फाइनल मेच में मेच पुरुसकार जीवन बेरागी को प्राप्त हुआ बेश्ट टूर्णामेंट वाला कुनाल चोहान रहे बेश्ट फिल्डिंग सुरेद सिंगार और मेच सीरिश हरीस मकवाना के नाम हुई टूर्णामेंट विजिताओं को आयोजोग समयुटी द्वारा सील्ड और नगत राशी भेट कर सुबकामने प्रेशित की गई जखना होदा से मनीश कुमूट की रिपोर्ट जेपिल्डि टू का सत्र वए उसमें खिलाडियों ने साइब अपना यौगां द्या हिसा लिया सभी ने भाई चारे के साथ खेलाओं कोई ना विवाद कोई किसी के साथ नहीं हुआ और बोड़ बढ़िया सांदर मेच रहा फाइनल मेच भी बहुत बढ़िया रहा बना के इस्टार और दादा केशा के नात के बीच खिला गया था और दादा केशानाद ने इस मैज में विजयर अजिल करी और उन्होंने पूरी मुहिनत के साथ ठूरूज से ही अपने सभी फिलडर बन्ले बात गेंज़ बात सभी नचा प्रादरिशन करा जिसका नतीज यह रहा के उन्होंने फाइनल जीत दर्जे करी स्री नाउदूर का समीति के तत्वादान में जेपी एल टू का आयजन रखा गया था और इस जेपी एल टू के कुछ आयजग हमारे बीच खड़े हैं आपका मेच यह कैसा रहा और कौन-कौन विजयता रहा काफी सांदार मेच रह जेपी एल टू का सीथ का लीमियर सतरका पर बढ़ा मेच हुए केसरिया नात और प्रतमिस्थान प्राप्ति किया है आप ये जीत का स्रे किसको देना चाहेंगे मैं पूरी टीम को देना चाहता हूँ सभी की बेटिंग सभी की बालिंग सभी की फिलिंग सभी अच्छा रहा है इसी के गारण हम ये फाइनल मेंज उठा पाए है हेलो फ्राइंड्स आप देख रहे हमारा केनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें कर दो